हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बेक तो मैं चैनल में हूँ संजीता आज मैं आपको घुमाने ले जाओंगी हाइड्रोग पावर प्लैंक जो है इलेक्ट्रिकल पावर प्लैंट ओ घुमाने ले जाओंगी ओ है लोडिशा स्टेट का सबलफुटी स्टेट से चिपली मांच होगा है है वह के है मेरे जो हेरा कुट़्टेम का जो ब्लाग था उसका जू फाना टैंब होई 가격 भर आउस में दिखाती में वह परस्ट पावर झांसी से दो नंबर को सक्वार्स हैं कि इहां पर अ संवलफूर डाउं से Pokemon सी specie यह रास्ते में हैं एनेज़ 56 है हम लोग जा रहे हैं और यह कुछ बोल रहे थे चलिए यह है रास्ता दो रास्ता है जो फिक्टिस उपर जाएगा और नीचे वाला रास्ता लेब साइट में हम लोग जा रहे हैं और सीधे जाएंगे और आप वहाँ पर जाके मैं मिलती हूँ आपके साथ और यह वीव्स आप देखिए यह नजारा एंजोई कीजिए यहाँ पर एक मंदीर है माह घंटे सुरी का और वहाँ पर हम भी जाएंगे आप ब्लोग को में ले जाओंगे और देखिए सामने पूरा व्यूस कितना हरियाली पुरा है मस्क अच्छा दिख रहा हैं यह पूरा पावर प्लेंट है मैं पास में जाके भी आपको मैं दिखाऊंगे पुरा नजारा चलिए देखते हैं फ्रेंट्स आई होप यह वीडियो आपको अच्छा लगे और अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और शेर भी कीजिए यह हमारा ओडिसा का पावर हाउस है सेकंड पावर हाउस है चिपली मा आप मेरे वीडियो पे नया है तो सब्सक्राइब कर आपको लग्रिकेशन में जाए और यह सब उसका व्यूस है बहुत अच्छा यह पहाड के उपर है मंदिर मतलब पहाड के उपर मंदिर है और वह पावर प्लैंट भी बनाये हैं और महानधी का पावर प्लैंट ही यह बुल्ला जो दिखाई थी में पहले वाला ब्लाग में वह फर्स्ट पावर हाउस है और यह सेकंड पावर हाउस है यह जो पानी स्टॉक किये हैं पानी यह वाला पानी है पहाड के साइड में है यह फोटो सुट करने के लिए मतलब बैक्राउंड से वागरा टेड़ी वागरा रखे हैं यह वाला पाहाड है और पानी देखिए और यह पानी जो है अंदर का देखिए उपते सब कैसे रोटेड हो रहा है घूम रहा है ओ यहां पर टर्वाइन भी है और पावार त्यार हो रहा है यहां पर यह दिखे पावर प्लैंट है पूरा मैं दिखा रहे हूं और यहां पर स्विच्ट बगएर आप बोलते हैं वह है यह अंदर जाने के लिए मंदिर अंदर जाने के लिए यह सब पावर प्लैंट का कुछ में मसीन वगएरा है मैं दिखाऊंगी पास में पास से यह कैसे रोटेड हो रहा है घूम रहा है पूरा पानी और दूसरे साइड में जो ब्रीज दिख रहा है दूसरे साइड में उसे पानी छोड़ रहे हैं जादा होने से छोड़ देते हैं नीचे के तरफ नदी के तरफ और यह बांद के रखे हैं पानी वो ब्रीज जो गया है वो है मंदिर के तरफ गया है और देखि ठोस तरफ पानी छोड़ा जा रहा है छोड़ते हैं और नदी के तरफ जाएगा ओपानी के बाद के तो धूड़ा सब कहीं ही Что वी के भी बाढ़ है वह एक लाइन ब्रीज भी वहाँ से आया था वह तूट गया है कनेक्ट हुआ था और पहाड से और यह उसका नचरा है यह जो है फर्स्ट जो प्रीज हम लोग जा रहे थे दो लोग एक साथ ही जा सकते हैं और सेकेंड वाला ब्रीज है जो है मतलब आगे जो ब्री अंदर का नजा रहा है हम लोग नीचे जा रहे हैं मंदीर के तरफ और यह सच तो यह पूरा घंटी घंटी सुरी मां घंटी सुरी का है ना पूरा घंटी जो है लगाया है सब क्या बोलते हैं मांसिक मांसिक जो करते हैं या मांसिक करने के लिए कुछ सुचते हैं वहाँ पर घंटी लगा के आते हैं नहीं तो महांसिक पूरा होने के बाद घंटी लगा के जाते हैं दर्सन करके पूरा घंटी लगा है लगा है पूरा घंटी सब घंटी है चहां पर देखो घंटी घंटी है हम लोग दर्सन करने आये हैं यह सच तो पूरा जीत क कर रहा है था कि वो दिया हाथ में पकड़ेगा लेकिन बोल रहा है गरम हो रहा है पुरा जल जाएगा हाथ पूल रहा है और हम लोग दर्सन किया है आपर अच शर्च वहां पे घंटी बजाने के लिए जिडिनाव करा है इसलिए वो एक बोले किया में करवा दोंगी ऐसे उठा के करवा दिया हम लोग घंटी बांध रहते दोनों आप जिसी भी साइज में घंटी आपकी मर्जी से खरिद के बांध सकते हैं पूजा करके हम लोग आगे पूजा करके थोड़ा से नीचे के तरफ जाएंगे और वहां का पानी देखिए नदी के तरफ नदी के तरफ हम भूब जाने यह पूरा पानी है नदी का पानी हम लोग कुछ पीक्स निकाल लेगे थोड़ा पेठे और अहां से चले जाएंगे देखिए का उसका में जा रहा है हुआ है हुआ है हम हम सुआ अभी निकल रहे हैं घर के लिए मंदिर दर्शन हो गया आपको यह वीडियो कैसा लगा और प्लांट कैसा लगा देखिए और अंदर तो जाने नहीं देंगे यह सब में बोल रही थी बोल रही थी ना आपको क्या मसीन सब दिखाऊंगी यह सब मसीन से आयरन का ब्रीज है यह सब और यह मसीन से देखिए यह पावर हाउस जो है लेफ साइट का है यह पावर हाउस और यह उपर जो है मसीन सब बगेरा है वो कुछ काम करने के लिए मसीन रखते हैं हम दर्शन करके रिटन आगे और कैसा लगा वीडियो आप लाइक केजे थैंक यू सो मच पर वाचिंग